ये तैयार है, लोग कह रहे हैं कुमे और खाई के बीच में आप्शन होता था पहले के चुनावों में, इस बार हम उनको कुमे और खाई के बीच में एक पगडंडी दिखा रहे हैं, जो सीधे आमादमी जीरो प्लस जीरो इस एक्वल टू जीरो ही होगा, उससे कोई फर्ग हम दिखाएंगे, भारते जंता पार्टी को एक भी सीट हर्याना में नहीं जीतते देंगे हर्याना तक में आपका स्वागत है, हमारे साथ आमादमी पार्टी के सीनियर नेता अनुराक डानडा जी बने हो आई, एक बार बातचीत कर लेते हैं, सर क्या कुछ कहना चाहेंगे, लगातार हर्याना पे फोकस है, हलाकि चुनाओ नुदीग है, लेकि दडडडडड रेलि की होंगी, और अपनी सबसे सीनियर लीडर्शिप को चुनाओ प्रचार के अंदर इस तरह से जोका होगा, मुझे लगता है कि पूरे हर्याना के अंदर जहां भी हम जा रहे हैं, आज आप देख रहे हैं, करनाल में बड़ा हुजूम आया है लोगों का, इसी तरह से हर्यान के बीच में एक पगडंडी दिखा रहे हैं, जो सीधे आम आदमी पार्टी की तरफ आती है, बीएसपी, इनलो का गटबंदर है, वही कॉंग्रेस पार्टी और बीजेपी सरकार बनाने का दावा कर रही है, इस बीच आम आदमी अपने आपको कहां स्टेंड देखती है, द ओनों को लोग रिजेक्ट कर चुके हैं, रही बाद कॉंग्रेस और भारतिय जंता पार्टी की, कॉंग्रेस 25 साल राज कर चुके अरियाना में, भारतिय जंता पार्टी 10 साल राज कर चुके अरियाना में, कोई तो समस्या का समाधान हुआ नहीं, ना बिजली 24 घंटे सारी पार्टियों से तरस्त हैं लोग ऐसा विकल्प चाहते हैं जो उनके जीवन में बदलाव ला सके केजरिवाल जी ने पाँच गैरंटी दे के यह बता दिया है कि लोगों की मुलभूत सुविधाओं के लिए अगर कोई लड़ रहा है तो वो सिर्फ आम आदमी पार्टी है केजरिवाल जी ने पाँच गैरंटी देंगे मुफ्त बिजली देंगे अच्छे अस्पताल बनाए में आम आदमे के सरकार बनने जा रहे हैं। आम आदमे के सरकार हर्याना के अंदर बनाएंगे। आम आदमे के सरकार हर्याना के सरकार बनादैजर जा रहे हैं। झाल झाल